जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले के बफलियान इलाके में सेना के दो वाहनों पर आतंकियों द्वारा 21 दिसंबर को किए गए हमले में पाँच जवान शहीद हो गए थे, जिसमें उत्तराखंड के कोटद्वार से गौतम कुमार, जनपद चमोली से वीरेंद्र सिंह भी शामिल थे। बता दें कि शहीद दोनों जाबाज सैनिकों के पार्थिव शरीर को सेना के हेलीकॉप्टर से जॉलीग्रांट एयरपोर्ट लाया गया, जहां सीएम धामी ने भारत माता के दोनों सपूतों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए उनकी शहादत को नमन किया। इसके बाद शहीद जाबाज सैनिक गौतम का पार्थिव शरीर उनके शिवपुर स्थित आवास पर लाया गया, जहां हजारों की संख्या में पहुँचे लोगों ने शहीद गौतम कुमार को नम आँखों से विदाई दी है, श्रद्धांजलि अर्पित की। जिसके बाद वीर जाबाज सैनिक गौतम कुमार के पार्थिव शरीर की अंतिम यात्रा उनके आवास से मुक्ति धाम तक निकाली गई, जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने शामिल होकर भारत माता के लाल को अपनी अंतिम विदाई दी। कोटद्वार से राजेंद्र खंतवाल की रिपोर्ट।